कर्मचारियों और पेंशन धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक कर्मचारी हैं या फिर आप एक पेंशन लाभार्थी हैं तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, क्योंकि सरकार की तरफ से हाल ही में एक बड़ा आदेश जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत कर्मचारियों व पेंशन धारकों को जबरदस्त तोहफा दिया गया है। जी हां, पेंशन व सैलरी में जबरदस्त बढ़ोतरी की गई है। अब किसकी पेंशन में कितनी बढ़ोतरी की गई है, कितनी सैलरी में बढ़ोतरी की गई है, उसके बारे में तमाम जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से हम देने जा रहे हैं। चाहे आप कर्मचारी हों या फिर आप पेंशनर हो, हमारे साथ अंत तक बने रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। तो कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए सरकार की तरफ से हाल ही में एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है, जिसके अंतर्गत लाभार्थियों को जबरदस्त फायदा होने वाला है, जिसमें पेंशन व सैलरी में भी बढ़ोतरी हो सकती है। जी हां, अगर आप एक केंद्रीय कर्मचारी हैं या फिर आप एक पेंशन लाभार्थी हैं, आप रिटायर हो चुके हैं और पेंशन का लाभ ले रहे हैं या फिर लेने वाले हैं, तो यहाँ पर आपको ज़बरदस्त तोहफा सरकार की तरफ से मिलने जा रहा है। काफ़ी लंबे समय से कर्मचारी अपनी सैलरी को लेकर इंतज़ार कर रहे थे कि सैलरी में कब बढ़ोतरी की जाएगी, तो वहीं पेंशन धारक भी अपनी पेंशन को लेकर इंतज़ार कर रहे थे कि सरकार पेंशन में कब बढ़ोतरी करेगी, लेकिन वह अब इंतज़ार समाप्त हो चुका है। देखिए दोस्तों, मिली जानकारी के अनुसार लाभार्थियों को ज़बरदस्त तोहफा केंद्र सरकार की तरफ से मिलने जा रहा है। अब आप ध्यान से देखिएगा। देखिए, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। देखिए, अगर आप भी केंद्रीय कर्मचारी, केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। केंद्र सरकार और केंद्रीय स्वायत्त निकायों के ऐसे कर्मचारी जो पांचवें वेतन आयोग के अनुसार अपना वेतन प्राप्त कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, अभी हाल ही में सेवन्थ पे कमीशन चल रहा है। अगर आप भी केंद्रीय कर्मचारी हैं और आप अभी हाल ही में सेवा में हैं और पांचवें वेतन आयोग के अनुसार आप वेतन ले रहे हैं, तो उनके लिए सरकार ने डी ए में ज़बरदस्त बढ़ोतरी कर दी है।
ऐसे कर्मचारियों के लिए डी ए में सोलह प्रतिशत का बम्पर इजाफा किया गया है। जी हां, जो भी पांचवें वेतन आयोग के अंतर्गत अपना वेतन प्राप्त कर रहे हैं उनकी डी ए में सोलह प्रतिशत की बढ़ोतरी कर दी गई है। ऐसे कर्मचारियों की डी ए की दर फिलहाल मूल वेतन का तीन सौ छियानवे प्रतिशत थी और बदलाव के बाद अब डी ए को बढ़ाकर मूल वेतन का चार सौ बारह प्रतिशत कर दिया गया है। यानी कि कर्मचारियों के डी ए में जो केंद्र सरकार की तरफ से बढ़ोतरी की गई है वह बहुत ही ज़बरदस्त बढ़ोतरी है। अब दोस्तों यहाँ पर जो बढ़ोतरी आप देख सकते हैं, जो पहले यहाँ पर मूल वेतन का तीन सौ छियानवे प्रतिशत मिल रहा था, अब इसको बढ़ाकर चार सौ बारह प्रतिशत कर दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि सरकार की तरफ से किया गया बदलाव एक जनवरी दो हज़ार तेईस से लागू होगा, यानी कि कर्मचारियों को जून की सैलरी के साथ छः महीने का एरियर भी मिलेगा। आप भी एरियर का इंतज़ार कर रहे होंगे। अगर आपका एरियर रुका हुआ है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं कि आपका कितने महीने का एरियर रुका हुआ है। हालांकि यहाँ पर जब सैलरी में बढ़ोतरी होगी तो यहाँ पर आपका जो एरियर है उसको भी दिया जाएगा। तो यहाँ पर बताया गया है कि कर्मचारियों को जून की सैलरी के साथ छः महीने का एरियर भी मिलने वाला है। वहीं वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग की तरफ से कहा गया है कि केंद्र सरकार और केंद्रीय स्वायत्त निकायों के कर्मचारियों के संबंध में महंगाई भत्ते यानी कि डी ए की दर पांचवें वेतन पांचवें केंद्रीय वेतन आयोग के मुताबिक मौजूदा तीन सौ छियानवे प्रतिशत से बढ़कर चार सौ बारह प्रतिशत करने का फैसला लिया है, जो आदेश भी दे दिया गया है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप कर्मचारी हैं तो आपको ज़बरदस्त तोहफा मिलने वाला है। साथ ही साथ अगर आप एक पेंशन लाभार्थी हैं तो पेंशन धारकों को भी यहाँ पर ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है। देखिए, इससे पहले अप्रैल दो हज़ार तेईस में केंद्र और केंद्रीय स्वायत्त निकायों के कर्मचारियों के लिए छठे वेतन आयोग के अंतर्गत डी ए की दर को दो सौ बारह प्रतिशत से बढ़ाकर दो सौ इक्कीस किया गया था, अगर आपको ज्ञात होगा तो। वहीं आपको बता दें कि सातवें वेतन आयोग के यानी कि seventh pay commission के अंतर्गत वेतन पाने वाले कर्मचारियों को केंद्र सरकार की तरफ से फिलहाल मूल वेतन जो है वह बयालीस प्रतिशत मिल रहा है। हालांकि दोस्तों इससे पहले यह डी ए अड़तीस प्रतिशत दिया जा रहा था, लेकिन इसमें बढ़ोतरी की गई है, चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की गई है, जिसमें यह बढ़कर अब बयालीस प्रतिशत हो गया है, जिसका लाभ भी कर्मचारियों को मिल रहा है। सातवें वेतन आयोग के अंतर्गत इससे पहले चार प्रतिशत का इजाफा किया गया था, तो वहीं दोस्तों जो बढ़कर अब ज़बरदस्त लाभ मिल रहा है और इस बढ़ोतरी को एक जनवरी दो हज़ार तेईस से लागू किया गया था। अब केंद्र सरकार की तरफ से अगले महंगाई भत्ते का ऐलान सितंबर या फिर अक्टूबर, जिनके सितंबर में भी यह बढ़ोतरी हो सकती है या फिर अक्टूबर में भी। अभी हाल ही में बयालीस प्रतिशत मिल रहा है। अगर सरकार फिर से इसमें चार प्रतिशत की बढ़ोतरी कर देती है तो यह बढ़कर छियालीस प्रतिशत डी ए हो जाएगा। इसमें दोस्तों आपकी सैलरी में भी बढ़ोतरी होगी। फिटमेंट फैक्टर अगर बढ़ जाता है तो आपकी सैलरी भी बढ़ा दी जाएगी। वहीं दोस्तों अगर आपकी पेंशन है, आप पेंशन लाभार्थी हैं, तो आपकी पेंशन में भी ज़बरदस्त इजाफा होने वाला है। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि चार प्रतिशत डी ए बढ़ने की उम्मीद की जा रही है, जिससे बढ़कर छियालीस प्रतिशत हो जाएगा, जो हमने आपको बता ही दिया है। अक्टूबर में होने वाले महंगाई भत्ते के ऐलान को एक जुलाई से लागू किया जाएगा। इस तरह कर्मचारियों को तीन से चार महीने का एरियर भी मिलेगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी करिएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ आप तक पहुंच सके और आप सबसे पहले जानकारी को प्राप्त कर सके। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।